आपके कंप्यूटर में कितना भी महंगा या फिर कितना भी पावरफुल graphics card क्यों न इंस्टॉल हो, अगर आपने लेटेस्ट graphics driver को इंस्टॉल नहीं किया है फिर आपको कभी भी बेस्ट परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने विंडोज टेन या फिर windows eleven laptop P C में लेटेस्ट graphics driver को इंस्टॉल करेंगे। तो वीडियो को ध्यान से और एंड तक देखना और साथ में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो आइए दोस्तों, आज कुछ नया सीखते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ नीचे इस विंडोज के आइकन पर राइट माउस क्लिक करना है। अगर आपके कंप्यूटर में विंडोज टेन है तो आप स्टार्ट बटन पर राइट माउस क्लिक करोगे, फिर आपको यहाँ डिवाइस मैनेजर पे क्लिक कर देना है। डिवाइस मैनेजर के इस पेज पे दोस्तों आपको जाना है डिस्प्ले एडेप्टर्स में, और यहाँ आकर आप पता कर सकते हो कि आपके कंप्यूटर में कौन सा graphics card इंस्टॉल है। जैसे कि आप देख सकते हो मेरे कंप्यूटर में Intel का graphics card इंस्टॉल है, तो आपको इस पे राइट माउस क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन मिलेगा update driver का, इस पे क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पे आपको सर्च ऑटोमेटिकली फॉर ड्राइवर्स, इस पे क्लिक करना है। अगर आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखता है the best drivers for your device are already installed, फिर आपको ये नीचे वाला option search for updated drivers on Windows update, इस पे क्लिक कर देना है। विंडोज अपडेट का ये पेज ओपन होगा। अगर दोस्तों अपडेट अवेलेबल होगा वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा और इसके जगह पे आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल का बटन दिखेगा। सिंपली आपको डाउनलोड एंड इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर देना है। पांच से दस मिनट का टाइम लगेगा और आपके कंप्यूटर में लेटेस्ट graphics driver अपडेट हो जाएगा, यानी कि इंस्टॉल हो जाएगा। आप चाहो तो चेक कर सकते हो कि आपके कंप्यूटर में graphics driver अपडेट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। इसके लिए आपको इस पर राइट माउस क्लिक करके प्रॉपर्टीज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दोस्तों चले जाना है ड्राइवर वाले सेक्शन में, और यहाँ आकर आप ड्राइवर डेट चेक कर सकते हो, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपके कंप्यूटर में graphics driver अपडेट हुआ है या फिर नहीं हुआ है। अगर दोस्तों ये मेथड काम नहीं करता है फिर आपको दूसरा मेथड अपनाना है। इसके लिए आपको अपने कंप्यूटर में अपने फेवरेट ब्राउजर को ओपन कर लेना है। अगर आपके कंप्यूटर में Intel का graphics card है फिर आपको अपने ब्राउजर में इस वेबसाइट को ओपन करना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वेबसाइट को ओपन करने के बाद आपको डाउनलोड कर लेना है Intel driver and support assistant. Simply आपको इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है और डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद से आपको उसे इंस्टॉल करना है और दोस्तों वो ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके आपके कंप्यूटर में लेटेस्ट graphics driver इंस्टॉल कर देगा। ठीक है, अगर आपके कंप्यूटर में A M D का graphics card इंस्टॉल है तो आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है। इसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वेबसाइट ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा नीचे जाना है और यहाँ पे देखिए आपको एक ऑप्शन मिलेगा A M D drivers and support, simply इस पे क्लिक कर देना है। फिर इस वाले बटन पे आपको क्लिक करना है।
Download Windows drivers downloading start हो जाएगा। डाउनलोडिंग कंप्लीट होने के बाद से वैसे ही इसे भी आपको इंस्टॉल करना है और ये भी ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके आपके कंप्यूटर में लेटेस्ट graphics driver को इंस्टॉल कर देगा। ठीक है, अगर दोस्तों आपके कंप्यूटर में एनवीडिया का graphics card है फिर आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है। इसका भी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। फिर आपको इस ड्रॉप डाउन मेन्यू पे क्लिक करके ऑप्शंस को सिलेक्ट कर लेना है। आपके कंप्यूटर का जो भी कॉन्फ़िगरेशन है उसके अकॉर्डिंग आपको सभी ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। फिर दोस्तों यहाँ पे आप देखिए डाउनलोड का बटन आपको दिख जाएगा, इस पे क्लिक करके इसे डाउनलोड करना है और वैसे ही इसे भी आपको इंस्टॉल कर लेना है और ये भी ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके आपके कंप्यूटर में लेटेस्ट graphics driver को इंस्टॉल कर देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने विंडोज टेन या फिर विंडोज इलेवन लैपटॉप पीसी में graphics card को अपडेट कर सकते हो। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो आप इसको लाइक और शेयर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज इसको सब्सक्राइब कर लेना। फेसबुक पे देख रहे हो तो आप मेरे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो कर लेना।